नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Drishti IAS एडिटोरियल एनालिसिस के एक नए एपिसोड में। इस एडिटोरियल एनालिसिस में हम मुख्यतः तीन चीज़ें करते हैं। पहला, एडिटोरियल का यूपीएससी सीएसई सिलेबस के साथ लिंक स्थापित करना। दूसरा, एडिटोरियल में आए हुए की पॉइंट्स को समझना। तीसरा, कोई की कॉन्सेप्ट अगर इस एडिटोरियल में आया है जो उस एडिटोरियल को समझने में आपकी मदद करेगा, उसको ठीक तरीके से समझना। तो आइए शुरू करते हैं आज का एडिटोरियल एनालिसिस। आज का एडिटोरियल हमने द हिंदू से लिया है, ये छः तारीख को आया था और इस एडिटोरियल का शीर्षक है मॉकरी ऑफ जस्टिस, यानी न्याय का मजाक बनाना। और ये रिलेटेड है पाकिस्तान से। पाकिस्तान के हाई कोर्ट ने अभी एक निचली अदालत के फैसले को पलटा है, जिसमें कि डैनियल पर्ल, जो कि एक जर्नलिस्ट थे, उनकी हत्या कर दी गई थी पाकिस्तान में। तो आइए देखते हैं कि इसका यूपीएससी सिलेबस के साथ कैसे लिंकेज करना है। तो ये जीएस के दो पेपर से लिंक रखता है। पहला देखते हैं कि जीएस पेपर टू से, जहाँ की इंटरनेशनल रिलेशंस की बात होती है और India and its neighbourhood relations से भी ताल्लुक़ रखता है। ज़्यादा ज़रूरी बात है कि ये इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस, क्योंकि यहाँ एफ ए टी एफ का जिक्र आएगा, तो ये इस लिहाज से जी एस टू से जुड़ा हुआ है। अब आगे देखते हैं कि जी एस थ्री से इसका कैसे कनेक्शन है। जी एस थ्री में हम देखेंगे कि इंटरनल सिक्योरिटी वाला जो टॉपिक है इससे भी ये जुड़ा हुआ है, क्योंकि वहाँ role of external state and non state actors in creating challenges to internal security, ये यहाँ भी जुड़ा हुआ है। आइए अब देखते हैं कि इसमें कौन से की पॉइंट्स बताए गए हैं। तो एडिटोरियल कहता है कि आतंकवाद से मुकाबला करने और आतंकवादियों को सजा दिलाने में पाकिस्तान की मंशा पर हमेशा से संदेह रहा है, क्योंकि पाकिस्तान कहीं ना कहीं स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म है। पाकिस्तान ने ही गुड टेररिस्ट और बैड टेररिस्ट वाली बात कही है, और गुड टेररिस्ट का मतलब है कि जो पाकिस्तान के हिसाब से काम कर रहा है या जो कश्मीर में जाके आतंकवादी घटनाओं में सम्मिलित हैं वो उनके हिसाब से गुड टेररिस्ट हो जाते हैं, और जो टेररिस्ट उनके यहीं बम विस्फोट कर रहे हैं या लोगों को मार रहे हैं वो बैड टेररिस्ट हैं। भारत इस तरीके के किसी भी डिफरेंस पे यकीन नहीं रखता है कि कोई गुड टेररिस्ट या बैड टेररिस्ट नहीं है, टेररिस्ट सिर्फ टेररिस्ट है। आगे एडिटोरियल में कहा गया है कि सिंध हाईकोर्ट ने अमेरिकी जर्नलिस्ट डैनियल पर्ल की हत्या के लिए उमर शेख को जो सज़ा निचली अदालत ने सुनाई थी उसे पलट दिया है। और डैनियल पर्ल, जिनकी हत्या का ये मामला है, वॉल स्ट्रीट जर्नल जो कि एक अमेरिकन न्यूज़पेपर है, उसके साउथ एशियन ब्यूरो चीफ थे, जबकि 2002 में कराची में उनका अपहरण कर लिया गया था। इस अपहरण में उमर शेख का हाथ था, जिनके पाकिस्तानी आतंकवादी समूहों के साथ साथ अलकायदा, ओसामा बिन लादेन के द्वारा जिस ऑर्गेनाइजेशन को फॉर्म किया गया था उससे भी संबंध थे। बाद में डैनियल पर्ल को उनके किडनैपर्स ने बेरहमी से मार भी दिया था और उसकी एक वीडियो रिलीज़ हुई थी। और जब अमेरिकी प्रेशर पड़ा पाकिस्तानी एजेंसीज़ के ऊपर तो उमर शेख ने आत्मसमर्पण किया, क्योंकि कहीं ना कहीं उमर शेख के तार पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसीज के साथ जुड़े हुए थे, जिसमें कि प्रमुख हैं आईएसआई, और पाकिस्तान की निचली अदालत ने उन्हें दोषी भी ठहराया था, जिसको अब सिंध हाई कोर्ट ने पलट दिया है। तो सिंध हाई कोर्ट के इस फैसले के बाद पाकिस्तानी एजेंसीज ने उमर शेख की कैद को बढ़ा दिया है, क्योंकि उन्हें पता है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की प्रतिक्रिया और अंतर्राष्ट्रीय आलोचना दोनों पाकिस्तान को झेलनी पड़ेगी, और ये भी कहा है कि सुप्रीम कोर्ट में सरकार इसके खिलाफ अपील करेगी। अब इस एडिटोरियल में जो सबसे important information exam point of view से है वो है FATF, financial action task force. तो ये जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है इसके बारे में हम लोग विस्तार से जानेंगे की कॉन्सेप्ट्स में। अभी के लिए आप ये जानिए कि ये ग्लोबल मनी लॉन्ड्रिंग यानी वैश्विक धन शोधन और टेररिस्ट फाइनेंसिंग, आतंकवादी वित्त पोषण का वॉचडॉग है, पहरेदार संस्था है, जो कि ये ध्यान रखती है कि ग्लोबल मनी लॉन्ड्रिंग ना हो, टेररिस्ट को फाइनेंस ना मिल पाए। और पहले से ही पाकिस्तान को एफएटीएफ ने अपनी ग्रे लिस्ट में शामिल रखा है। भारत ने भी काफ़ी कोशिश की है कि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट की जगह ब्लैक लिस्ट में चला जाए। ब्लैक लिस्ट में अभी के टाइम पे दो ही देश हैं, ईरान और नॉर्थ कोरिया। ये दोनों देश ब्लैक लिस्ट में शामिल हैं। भारत ने भी ये कहा है कि उमर शेख को अगर पाकिस्तान रिलीज़ करता है, छोड़ता है, तो वह इस मामले को एफएटीएफ में उठाएगा। ये संभावना भी एडिटोरियल व्यक्त करता है कि हो सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय दबाव कम हो जाने के बाद उमर और उसके साथियों को रिहा कर दिया जाए। और इस तरीके का पहले भी एग्जाम्पल पाकिस्तान ने दिया है। आतंकवाद से निपटने का पाकिस्तान का रिकॉर्ड बहुत ही ख़राब रहा है। 2015 में अगर बात की जाए तो पाकिस्तान ने 26/11 मुंबई हमलों के जिम्मेदार जाकिर रहमान लखवी को नज़रबंदी से रिहा कर दिया था और वो आज भी आज़ाद घूम रहा है। 2020 में पाकिस्तान ने ये बताया कि जैश ए मोहम्मद के प्रमुख जो मसूद अजहर हैं वह अपने परिवार के साथ कहाँ चले गए हैं, इस बात की पाकिस्तान सरकार को कोई जानकारी नहीं है। मानना बहुत ही मुश्किल है कि पाकिस्तान सरकार को इस बारे में कोई जानकारी नहीं है या पाकिस्तान सरकार की मिली भगत के बिना ये हो रहा है। हर जगह से ये पता चलता है कि पाकिस्तान का आतंकवाद को लेके रिकॉर्ड बहुत ही ख़राब है और पाकिस्तान आतंकवाद को पूरी तरीके से संरक्षण देता रहा है। एडिटोरियल ये कह रहा है कि पाकिस्तान को आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में और अधिक कमिटमेंट या प्रतिबद्धता का प्रदर्शन करना पड़ेगा और सिर्फ टोकनिज्म से काम नहीं चलेगा कि प्रतीकात्मक रूप से सिर्फ टेररिज्म के खिलाफ बोलें या कोई कार्रवाई करें, लेकिन अंदर ही अंदर टेररिज्म को पूरी तरीके से संरक्षण दे के रखे। तो ये बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान अपनी गलतियों से सीखे और टेररिज्म के खिलाफ कड़े एक्शन ले। अब आइए देखते हैं कि हम एफएटीएफ के बारे में और क्या जान सकते हैं। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और इसका इस्टेब्लिशमेंट जो हुआ था वो 1989 में हुआ था, जी सेवन समिट पेरिस में। तो ये पीटी के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि एफ का जो इस्टेब्लिशमेंट है वो पेरिस में जी सेवन के समिट में हुआ था। ये दुनिया के सबसे ज़्यादा विकसित देशों का समूह है जी सेवन। इसको बीच में जी एट भी कहा गया था जब रशिया इसका पार्ट बन गया था, लेकिन फिर बाद में रशिया को हटा दिया गया और ये फिर से जी सेवन बन गया है। और आगे हमें ये भी जानना चाहिए कि एफ ए टी एफ का जो लक्ष्य है या उद्देश्य है, स्टैंडर्ड सेट करना, इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन करवाना उन स्टैंडर्ड्स का जो कि लीगल, कानूनी, रेगुलेटरी और ऑपरेशनल मेजर्स हों जिससे कि मनी लॉन्ड्रिंग से लड़ा जा सके, टेररिस्ट फाइनेंसिंग को कम किया जा सके और ऐसे अन्य जो थ्रेट्स हैं उनसे इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम का बचाव किया जा सके। तो एफ ए टी एफ का बेसिक एम जो है वो ये है कि वो स्टैंडर्ड सेट करें जिनसे कि मनी लॉन्ड्रिंग, टेररिस्ट फाइनेंसिंग और ऐसे अन्य अपराधों से इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम को बचाया जा सके। एफ ए टी एफ बेसिकली एक पॉलिसी मेकिंग बॉडी है और ये सरकारों के साथ काम करती है जिससे कि सरकार अपने कानून लेके आए और रेगुलेटरी रिफॉर्म लेके आए जिससे कि टेररिस्ट फाइनेंसिंग या मनी लॉन्ड्रिंग जैसी एक्टिविटीज़ पे कंट्रोल किया जा सके। जो डिसीजन मेकिंग बॉडी एफ की है उसको एफ ए टी एफ प्लेनरी कहा जाता है और ये साल में तीन बार मिलती है। अभी एफ ए टी एफ के 38 मेंबर्स हैं जिनमें कि 36 तो कंट्रीज़ हैं और यूरोपियन कमीशन भी इसका मेंबर है और गल्फ कॉपरेशन काउंसिल भी इसके मेंबर है। पहले 2006 में ऑब्जर्वर स्टेटस मिला एफ ए टी एफ में और 2010 से इंडिया इसका फुल मेंबर है। F A T F black list को नॉन कोऑपरेटिव कंट्रीज़ और टेरिटरीज़, ये इसका ऑफिशियल नेम से भी जाना जाता है और इसमें उन देशों के नाम हैं जो कि पूरी तरीके से सहयोग नहीं कर रहे हैं international fight against terrorist financing and money laundering, और इसका मतलब ये है कि वो ब्लैक लिस्ट में शामिल हैं। फिलहाल में ईरान और नॉर्थ कोरिया दो ऐसे देश हैं जो कि इस ब्लैक लिस्ट में शामिल हैं। F A T F grey list में वो देश आते हैं जो कि माना जाता है कि वो एक सेफ सेंचुरी या सेफ जगह प्रोवाइड कर रहे हैं ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस को, ऐसी संस्थाओं को जो कि टेरर फंडिंग या मनी लॉन्ड्रिंग जैसी एक्टिविटीज़ में लिप्त हैं। तो वैसी कंट्रीज़ को F A T F grey list में रखा जाता है। पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा गया है और इस वजह से पाकिस्तान को इंटरनेशनल फंडिंग जुटाने में बहुत परेशानी आ रही है और पाकिस्तान बार बार ये कोशिश कर रहा है चाइना की मदद से कि वो F A T F grey list से बाहर हो जाए, जबकि भारत की लगातार कोशिश ये रही है कि F A T F grey list से निकल के पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में शामिल हो जाए। भारत का ये भी मानना है कि जब तक पाकिस्तान टेररिज्म को स्पॉन्सर करना बंद नहीं करता तब तक पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में होना चाहिए और उसके बाद ही पाकिस्तान की समझ में आएगा कि टेररिज्म को सपोर्ट करना कितना घातक है खुद के लिए भी। और इस एडिटोरियल में खास बात यही थी कि हमें एफ ए टी एफ के बारे में ठीक से जानकारी होनी चाहिए, जो कि यू पी एस सी के प्रीलिम्स या मेंस में जिस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए एडिटोरियल के साथ। धन्यवाद।